राजधानी बोपाल के दानिस नगर इलाके में पेड़ काटे जाने पर महिलाएं भड़क गई उन्होंने विरोज जताया और पेड़ काटने वालों पर F.I.R. करने की मांग की CM सिवराज सिंग चोहान को ट्वीट भी किया महिलाएं बोली की पेड़ों को उन्होंने बच्चों की दानिस नगर में नगर निगम का एक पार्क है बुद्दवार को जब कालोनी की लोग पार्क में पहुझते हैं तो उन्हें पेड़ कटे हुए मिले इसके अलावा टहनियों को जलाया भी गया पेड़ काटने से पार्क उजाड हो गया कालोनी की अंसु गुपता ने बताए कि पार्क के लिए महिलाओं ने कई दिन तक संघर्स किया लेकिन यहाँ पर 25 से 30 साल पुराने करीब 30 पेड़ों को बेरहमी से कार दिया गया कालोनी की महलाएं भी इने संरश्चित कर रही थी और घरों से पानी लाकर पेड़ों को दे रही थी यह हमारे बच्चों की तरफ थे लेकिन उनके सामूही खत्या कर दी गई जिनोंने भी पेड़ कटवाएं उन पर कड़ी कारवाही की जाए पेड़ कटाने के अलावा पार्क की बाउंडरी वॉल भी छती ग्रस्त कर दी गई है पेड़ काटने और पार्क की बाउंडरी वॉल छती ग्रस्त करने के विरोध में सहर के कई पर्यावण विद भी विरोध में उतर गये हैं परेवन सनच्छर से जुड़े उमासंग करतिवारी ने इसे लेकर शेम सिवराज सिंग चोहान को भी ट्विट किया है और ततकाल कारवाही करने के मांग की है यह पार्क वार्ट नमबर तिरपन में है अग कैंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की सुविधा उपलब्थ है हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामे योजना का लाब आयश्मान जन आरो के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडी क्लेम की सुविधा उपलब्थ है हमारे यहां लेजर कैंसर अस्थी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अवरीवा के नैशनल अस्पिताल में उप्लब्ध है नैशनल होस्पिटल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पटेल के द्वारा उप्लब्ध करवाई ज संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9691288560 या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल होस्पिटल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 007662359974 या फिर संपर्क करें 86028859900 पर